हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी। हमारे पास दोस्तों ये पंखा है रिपेयर होने के लिए, यानी कि बंधने के लिए। हमने यहाँ पर मशीन से ये पंखा बांधा है, तो आप देख सकते हैं ये हमारे दोस्तों बारह स्लॉट का है, ठीक है। स्लॉट कैसे गिने जाते हैं? ऐसे गिने जाते हैं दोस्तों, जैसे कि हमारा एक दो तीन चार पाँच, ठीक है। तो ये दोस्तों हमारा बारह स्लॉट का पंखा है। इसमें दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, अगर हमारे दोस्तों बारह स्लॉट का पंखा है और या सोलह स्लॉट का है तो उसमें डाई कौन सा लगने वाली है। तो डाई का डाई कौन सी होती है मैं वो भी दिखाऊंगा। जैसे कि हमारा बारह स्लॉट का पंखा है तो बारह स्लॉट की डाई लगेगी। तो यहाँ पर मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ, हमारे पास एक ये वाली मशीन है और एक ये वाली मशीन है। तो दोनों मशीन हमने यहाँ पर मंगा रखी है, जिससे कि दोस्तों आपको यहाँ पर, तो दोस्तों आपने यहाँ पर देख ली हमारे पास दो मशीन है। तो ऐसी दोस्तों ये वर्क करती है और ऐसी ये वाली वर्क करती है कि वर्क क्या हमारे यहाँ पर ये डाई होती है। मैं आपको एक बार दिखाना चाहता हूँ हमारी डाई किस तरह की होती है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए डाई कुछ इस तरह की होती है और मशीन में ऐसे लगती है। आपने पीछे जो पीछे वाली मैंने Video डाली थी, यानी कि पिछले सीज़न में, तो हमने दोस्तों आपको पूरी ट्यूटोरियल इसका बता रखा है कि पंखा कैसे बांधा जाता है। इस वाली मशीन पे मैंने बता रखा है, इस वाली पे अभी नहीं बताया, पर सेम चलेगी। इसमें बस खास बात क्या है, ये फुल ऑटोमेटिक है। तो कुछ आप यहाँ पर देख लीजिए, ऑटो, वायर और कट, ठीक है। बस सिर्फ एक उससे ऑटोमेटिक है। जैसे कि हमारे दोस्तों तार चल रहा है स्लॉट में, तार चल रहा है, अभी मैंने स्लॉट के बारे में भी बताया था। अगर तार हमारे स्लॉट में चल रहा है और अगर वो टूट जाता है तो ये ऑटोमेटिक बंद हो जाएगी, ठीक है। आगे टर्न नहीं डालेगी। जैसे कि ये वाली मशीन थी, ये बंद हो जा, यानी कि तार टूट जाने पे बंद नहीं होती थी। तो दोस्तों ये वाली जो मशीन है ये हमारी क्या है, तार टूटते ही बंद हो जानी है, ठीक है। तो हमने दोस्तों इसमें क्या करा था, मैंने अभी आपको बताया था डाई। तो डाई के बारे में दोस्तों आप देख लीजिए, डाई कुछ इस तरह की होती है। ये हमारे दोस्तों सोलह स्लॉट की है, ठीक है। स्लॉट के बारे में मैंने अभी आपको बताया था स्लॉट कैसे गिने जाते हैं। अगर दोस्तों आपका बारह स्लॉट का पंखा है तो बारह स्लॉट की डाई लगेगी। अगर दोस्तों आपका सोलह स्लॉट का पंखा है तो सोलह स्लॉट की लगने वाली है, ठीक है। और हम इन्हें मशीन को दोस्तों इस तरह से भी चला सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर हमारी लाइट भग जाती है और हमारे दोस्तों ये नहीं चल पाती है, ठीक है। किसी के इन्वर्टर हुआ या नहीं हुआ, तो दोस्तों लाइट भगने पे क्या होता है कि हम इसे हैंडल से यहाँ पर इसे चला सकते हैं, ठीक है। ऐसी इस वाली मशीन में, तो दोनों मशीन में दे रखा है दोस्तों, जिससे भी हमने ये खरीदी है। तो यहाँ पर आप देख लीजिए बिल्कुल अच्छी तरीके से यहाँ पर पंखा बंद जाता है। पंखा यहाँ पर लगाना पड़ता है, स्टार्टर जो होता है हमारा, ठीक है, यहाँ पर लगा दिया और वहाँ पर दोस्तों पंखा बंद जाता है। इसे चलाने पे यहाँ पर टर्न डालने पड़ते हैं, टर्न, और यहाँ पर काउंटिंग होती है इसकी। थोड़ा मैं जूमिंग करके दिखा देता हूँ पास में लाके।
ठीक है। और यहाँ से हमारे दोस्तों मोड कुछ इसमें ये वाले फंक्शन दे रखे हैं। और एक बार हमारे दोस्तों रिवर्स चलता है, ठीक है, और एक बार फॉरवर्ड। तो रिवर्स यानी कि रिवर्स और फॉरवर्ड, ठीक है। जब हमें रिवर्स चलाना तो रेड बटन दबाना पड़ता है, और जब हमारे फॉरवर्ड चलाना होता है तो ये ग्रीन वाला, ठीक है। तो अब दोस्तों मैं एक बार आपको बता देता हूँ, पंखा तो हमने यहाँ पर बांध लिया, फिर उसे दोस्तों हमें कैसे चेक किया जाता है। मैं हमने यहाँ से स्टार्ट किया, इस वाली कोयल से ले लीजिए, हमने यहाँ से इसे पंखे को स्टार्ट किया बांधना, तो हमने बांधते बांधते यहाँ पर दोस्तों यहाँ तक हमने एंड कर दिया। अब दोस्तों हमारे कोयल सही है या ख़राब है उसका कैसे पता करेंगे, तो मैं दोस्तों इसमें एक बार आपको दिखा भी देता हूँ कैसे पता करनी है। ये दो वायर है, आपको सीरीज वाला बल यानी कि ये वाला लेना है सीरीज, आपको मैन में नहीं लगाना, जैसे कि हमारा मैन होता है उसमें बिल्कुल भी चेक नहीं करना, आपको सीरीज में चेक करना है। हमने इसे ऑन कर दिया, सेफ्टी के साथ करना है। अब हमारे पास दोस्तों एक है मैन लाइन, ठीक है, यहाँ पर आप देख लीजिए ये हमारी मेन लाइन है, और मैं अभी आपको एक बार टच करके दिखा देता हूँ, देख लीजिए आप, ठीक है, ये टच हुई और यहाँ पर सीरीज वाला बल्ब जल चुका है, मैंने हटा दी। अब दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर एक तो हमने इसमें लगा दिया, ठीक है, यहाँ पर लग चुका। अब दोस्तों एक वायर बचा। अब हमारा दोस्तों ये वाला जो वायर है, चाहे आप इसे न्यूट्रल मान सकते हो चाहे फेस, तो मैं यहाँ पर इसे लगा देता हूँ, सीरीज में चेक करना है बस, ठीक है। यहाँ पर आप देख लीजिए कुछ इस तरह से। अगर दोस्तों इसे लगाने के बाद, जैसे कि मैं इसे लगा देता हूँ यहाँ पर, मैंने लगा दिया इसे यहाँ, ठीक है। अभी मेरे एक हाथ में कैमरा थोड़ा दोस्तों दिक्कत हो रही है, तो मैं इसे यहाँ पर दोबारा से लगा देता हूँ, ठीक है, यहाँ पर लगा दिया, आप देख लीजिए थोड़ा सा पास से। तो यहाँ पर आप देख लीजिए दोस्तों, यहाँ पर हमारा बल्ब जो है जलना चाहिए, ठीक है। तो बल्ब हमारा जल रहा है। अगर दोस्तों नहीं जलता तो हमारी जो कोयल है, अब मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले आपको सेट ऑफ कर लेना है। जो हमारी स्टार्टिंग कोयल है ये वाली, ठीक है, ये जो स्टार्टिंग कोयल है दोस्तों हमारी जो है, ये हमारे अगर नहीं जलता है बल्ब तो हमारी बीच में से कोई सा वायर ब्रेक है। उस ब्रेक वायर को कैसे पता करेंगे, तो मैं दोस्तों इसमें वही बताऊंगा अभी, ठीक है। मैं यहाँ पर मेन लाइन अलग रख लेता हूँ। इसमें क्या ऐसे चेक करना है, आपको पेपर यानी कि पेपर लगा के देख लेना है कि यहाँ से कोई वायर तो नहीं टूट रहा या यहाँ से नहीं टूट रहा, तो पेपर से भी चेक कर सकते हैं। और किसी किसी ने वीडियो क्या बना रखी है, सुई से भी बना रखी है कि हम सुई से कैसे पता कर सकते हैं कि हमारा कौन सी कोयल कहाँ पर ब्रेक है, ठीक है। एक सिंपल तरीका तो वो हुआ, और एक और हमने यहाँ पर लगाया एक सीरीज वाला वायर और हल्का हल्का सा ऐसे खिरच के देख लेना है कोयल पर ही, ठीक है, हल्का हल्का, क्योंकि पॉलिश उतर जाती है। और यहाँ अगर स्पार्किंग यहाँ तक है तो ठीक है, अगर इससे नहीं है तो इसके बीच में कहीं ना कहीं दिक्कत है, तो फिर या तो इसे कोयल को काट सकते हो या फिर आप दोस्तों उसे वायर को ढूंढ सकते हो जहाँ से भी हमारा टूटा हुआ है, ठीक है। टूटने में तो दोस्तों बहुत दिक्कत हो जाती है कि इसमें पता नहीं चल पाता, साढ़े तीन सौ के करीब यहाँ पर चार सौ के करीब टर्न रहते हैं, तो वो दोस्तों या तो पेपर लगा के पता कर सकते हैं निकाल के, यानी कि इनके बीच में से अगर मिल जाता है तो ठीक है, वरना नहीं मिलता तो कोयल आप भी काट सकते हैं। फिर इस दोबारा से कोयल डाल दीजिए और वो बिल्कुल जेन्युइन हो जाएगा जैसा कि हमने बांधा है, ठीक है। ऐसी दोस्तों पहले स्टार्टिंग चेक करनी होती है, बाद में रनिंग बनती है। स्टार्टिंग तो हमने चेक कर ली, फिर हमने दोस्तों इसमें पेपर डाले, पेपर डालने के बाद फिर हमने रनिंग कोयल बांधी। तो रनिंग कोयल में भी सेम ऐसे चेक करते हैं जैसा कि मैंने अभी इसमें बताया था, दोनों वायर पे अगर बल्ब जल रहा है रनिंग पे भी तो दोस्तों ठीक है, वरना नहीं जल रहा है तो यहाँ पर दोस्तों हमारा गलत है। अब दोस्तों ये तो हमारा हो गया, यानी कि रनिंग का और स्टार्टिंग का। अब हमें दोस्तों करंट चेक करना है, पंखे में करंट आ रहा है या नहीं आ रहा। अब करंट कैसे चेक करोगे, करंट का भी मैं आपको दिखा देता हूँ। तो सबसे पहले दोस्तों हमें करंट चेक करने का तरीका, तो करंट हमने एक वायर तो इस पर लगाया सीरीज वाला, ठीक है, और एक हमने बॉडी पे लगाया, तो ऐसे चेक कर सकते हैं। तो मैं एक बार और आपको दिखा देता हूँ। सबसे पहले इसे वायर को लगा के, ठीक है, यहाँ पर एक वायर लगा दिया। अब हमारा बचा एक वायर, पहले हम अपना इसे ऑन कर लेते हैं सीरीज को, यहाँ पर ऑन कर ली। अब हमें दोस्तों यहाँ पर अभी मैंने क्या बताया था, बल्ब जलना चाहिए, तो यहाँ पर जल रहा है, यानी कि हमारी जो कोयल है वो ठीक है। अब दोस्तों हमें क्या चेक करना है, हमारा बॉडी, बॉडी पे करंट है या नहीं है। अगर बॉडी पे इसे ऐसे लगा के हमारा सीरीज बल्ब जल रहा है तो हमारा दोस्तों हंड्रेड परसेंट हमारा करंट है बॉडी में, क्योंकि ये इस वजह से होता है अगर पेपर में कहीं एक वायर फालतू निकल गया बाहर बॉडी में तो वो टच हो रहा है, तो उस वजह से दोस्तों हमारा करंट बन जाता है। तो दोस्तों करंट चेक करने का यही तरीका, आपको क्या करना है, रनिंग पे भी और स्टार्टिंग पे भी। रनिंग कौन सी कोयल होती है, स्टार्टिंग रनिंग बाहर वाली होती है, स्टार्टिंग अंदर वाली होती है, तो दोनों कोयल पे दोस्तों आपको चेक करना होता है। तो सिंपल दोस्तों तरीका होता है इनका चेक करने का। I hope guys आपको Video अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें। मिलते हैं नेक्स्ट Video में। वंदे मातरम, जय हिंद।